जैसा कि आप सबको पताए कि टर्की भारत को अपना दुश्मन मानता है कश्मीर हो या भारत का कोई आंतरिक मामला हो टर्की अपने टांग अड़ाने का कोई भी मौका नहीं छोड़ता और इसी सबको देखते हुए आपको यहां बता दे अभी कुछी देनों पहले न्यूड से टर्की जबरदस्त मार खा रहा है तो भारत भी टर्की पर दबाव बढ़ाने का कोई भी मौका नहीं छोड़ रहा है और इसी दिशा में बहुत लंबी छलंग लगाते हुए भारत ने पहली बार अर्मेनिया को 40 मिलियन डॉलर की कीमत पर रडार बेचने की डील चीत ली है और इस डील को लेकर भारत का कॉंपिटिशन था रूस और पोलेंड के साथ और अर्मेनिया ने इन दोनों देश के रडार को टेस्ट किया था लेकिन उसके बावजूत भी अंत में अर्मेनिया ने स्वाती वेपन लोकेटिंग रडार को खरीदेने का निर्ने लिया और इस डील की खबर निकल के तब सामने आई जब भारत ने चार रडार सिस्टम को सप्लाइ करना शुरू कर दिया और अगर हम इसके रेंज के बारे में बात करें तो बेसिकली यह काम करता है उसकी यह एक्जक लोकेशन बताने का काम करता है तो यह दोसे लेकर 30 किलोमेटर की रेंज में बता देगा कि आखिर अटेक कहां से हो रहा है और अगर रॉकेट से अटेक हो रहा है तो यह चार से लेकर 40 किलोमेटर की रेंज में बता देगा और अगर मोटार से शेलिंग हो रही है तो यह दोसे लेकर 20 किलोमेटर की रेंज में बता देगा कि आखिर अटेकर निर्यात करता है और मोधी सरकार ने वर्ष 2024 तक सालाना 35,000 करोड के हतियारों के एक्सपोर्ट का लक्ष अपने सामने रखा है इसलिए अर्मेनिया के साथ हुई ये डिल को भी उसी दिशा का उठाए गया कदम माना जा सकता है और उम्मीद करते है भारत और अर्मेनिया की द